हाय स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। आज हम बात करने वाले हैं क्लास टेन का geography lesson वन और ये है वीडियो नंबर सिक्स। इससे पहले मैं इस सेशन पे पाँच वीडियो और कर चुका हूँ, तो आप पहले उसको देख लें अगर नहीं देखे हैं तो। तो आज का टॉपिक टॉपिक है क्लासिफिकेशन ऑफ सॉइल्स। हम लोग लैंड रिसोर्स में पढ़ रहे हैं क्लासिफिकेशन ऑफ सॉइल। तो हम आज देखेंगे <clears throat> India has varied relief features, land forms, climatic realms and vegetation types. These have contribution contributed in the development of the various type of soil. यानी कि इंडिया में जो जो रिलीफ फीचर्स है वो लैंड फॉर्म का, वो क्लाइमेटिक रियल्म और वेजिटेशन टाइप्स का है, और इसका जो कंट्रीब्यूशन है डेवलपमेंट में वो अलग अलग टाइप्स का सॉइल है। ठीक है, तो हम देखते हैं सबसे पहला सॉइल दिया हुआ है एलिवियल सॉइल। एलिवियल मतलब जलोढ़ मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी बोलते हैं इसको। देखते हैं ये कैसे बना है। हम बात करेंगे मेनली, अगर आपको बेटा अच्छे से नोट्स बनाना है तो एक बनाएं फॉर्मेट, जैसे कि मैंने आपको दिखाने का प्रयास करूंगा कि अगर आप उस तरह से फॉर्मेट बना लेते हैं तो आपको प्रत्येक सॉइल के बारे में जो हमें पढ़ना है आप उसको नोट्स इजीली बना सकते हैं। ठीक है, तो आप ध्यान से देखेंगे इस चीज़ को मैंने बनाया है। यहाँ लिखा हुआ है क्लासिफिकेशन ऑफ सॉइल में सबसे पहला मैंने लिखा है नेम ऑफ सॉइल्स, उस मिट्टी का नाम, स्टेट्स एंड एरियाज, यानी कि वो जो मिट्टी है उस प्रकार की मिट्टी कहाँ और किस एरिया में पाई जाती है और वो कैसे बनी हुई है। ठीक है, इसके बाद मैंने एक नया कलम बनाया है आइडियल फॉर ग्रोथ, यानी कि वो मिट्टी जो है किस फसल के लिए, किस क्रॉप्स के लिए वो ज़्यादा बेटर होता है, और यदि उसके बारे में कुछ स्पेसिफिक कमेंट है या कुछ स्पेशल फीचर्स है तो हम यहाँ नोट कर सकते हैं। तो अगर इस तरह से हमने अगर बना देते हैं नोट्स वगैरह तो हमें समझने में, पढ़ने में, हमें कंपेरेटिवली याद करने में इजी होगा। देखिए मैंने एक एग्जांपल करके लिखा है एलिवियल सॉइल के बारे में, जो ये कहाँ मिलता है तो नॉर्दर्न प्लेन्स, जो इंडिया का नॉर्दर्न प्लेन्स पार्ट्स है, जो गंगा और ब्रह्मपुत्र का जो प्लेन फील्ड है वो आपको एलिवियल सॉइल से ही बना हुआ है। ठीक है, जिसमें स्टेट का नाम आपका आ जाएगा उत्तर प्रदेश, बिहार, जैसे राजस्थान वगैरह, गुजरात में भी है। तो अब आगे बात करते हैं किस क्रॉप्स के लिए ये आइडियल है, तो sugar cane, paddy, wheat, pulses and other cereals. ठीक है, और इसमें स्पेसिफिक कमेंट है कि ये जो एलिवियल सॉइल है दो तरह का होता है, Bangar and Khadar, according to the age. मैंने बताया पहले कि इसका भी एज होता है, कौन बाद में बना कौन पहले बना, तो अकॉर्डिंग टू द एज इसको हम दो भागों में क्लासिफिकेशन कर सकते हैं। तो इस तरह से बेटा अगर आप वीडियो बना ले, सॉरी आप इसको इस तरह से चार्ट बना लेते हैं तो आपको इसको कंपेरेटिव पढ़ने में, याद करने में क्या होगी, आपको ईजी होगा। ठीक है, हम साथ साथ मैप का भी ध्यान देते रहेंगे, मैप से देख लेंगे इसको कि कौन सी सॉइल जो है, मिट्टी जो है किस एरिया में पाई जाती है, ठीक है। तो आते हैं, देखते हैं हम लोग मेन टॉपिक जो हमारा है वो आपका है एलुवियल सॉइल। तो हम एक समझा देते हैं आप लोगों को, देख लीजिएगा और आप लोग फिर से क्या कीजिएगा, नोट्स अपना आप जो है आप उसको बना लीजिएगा, ठीक है। देखते हैं alluvial soil. This is the most widely spread and important soil. यह जो है हमारे देश में सबसे अधिक पाई जाती है और बहुत ही इंपॉर्टेंट भी है। In fact the entire northern plains are made of alluvial soil. मैंने बताया कि जो जो एलुवियल सॉइल है वो हमारे देश की जो नॉर्दर्न प्लेन्स है वो एक्चुअली जो है एलुवियल सॉइल से बन, बना है। तो हम मैप में देख लेते हैं कि नॉर्थन प्लेन्स किसको बोलते हैं। तो आप यहाँ देख रहे हैं कि जो ये कलर दिया हुआ है, इस तरह से जो ये फील्ड बना हुआ है, जो आपका ये पार्ट्स है, ये बिल्कुल क्या है, एलुवियल सॉइल से बना हुआ है, ठीक है। यहाँ पे देख रहे हैं जो ये किस कलर का जो भी आपको एरिया दिखाई देगा वो क्या है, एलुवियल सॉइल से बना हुआ है, ठीक है। तो आप इसे देख सकते हैं। अरे पतले कॉरिडोर से होकर के गुजरात, जो आप राजस्थान से गुजरात की तरफ, जैसे मैंने आपको उसमें बनाया, तो यहाँ पर जो ये फिगर दिया हुआ है क्या है, एलुवियल सॉइल का ये आपको एरिया दिया हुआ है, ठीक है। तो आप इस तरह से मैप में ध्यान दे दें, दे लेंगे। देखिए आप यहाँ पर नेक्स्ट सॉइल के बारे में यहाँ पर दिया हुआ है, आप इस मैप में इसके सहारे से, हेल्प से आप इसको देख सकते हैं, ठीक है। तो हम आते हैं पॉइंट पर कि जो इंटायर नॉर्दर्न प्लेन्स एरिया जो है वो कैसे बना हुआ है, तो आपका एलुवियल सॉइल से, ठीक है। These have been deposited by three important Himalayan rivers. जो ये आपका नॉर्दर्न प्लेन्स है वो आपको तीन हिमालयन रिवर से बना हुआ है, जैसे आपका Indus, Ganga and Brahmaputra. These soil are also extend in Rajasthan and the Gujarat through the narrow corridor, जैसे मैंने दिखाया आपको। Alluvial soil is also found in the eastern coastal plains, particularly in the deltas of Mahanadi, Godavari, the Krishna and the Kaveri. यानी कि नदियों, मतलब जलोढ़ का मतलब जल द्वारा इसको हम संदर्भित करते हैं तो होता है जल प्लस जल से ढोया हुआ, यानी कि जलों द्वारा जो मिट्टी बहा के लाई जाती है और जहाँ जहाँ वाटर का, जहाँ पानी का जो स्पीड कम हो जाता है तो वहाँ क्या होता है, ये मिट्टी जो है वो धीरे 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 क्या होती है, सिल्ट हो जाती है, बैठ जाती है। तो इसी को बोलते हैं जलोढ़ या एलुवियल सॉइल। तो ऐसे सॉइल वहां मिलती है जहां नदियों का बहाव होता है, ठीक है। आगे देखते हैं इसमें क्या क्या होता है। The alluvial soil consist of various proportion of sand, silt and clay. तो इसमें होता है सैंड भी होता है, सिल्ट भी होता है और क्ले भी होता है। As we move inland towards the rivers valley, soil particles appears somewhat bigger in size. जैसे जैसे बेटा एक बात है, जैसे जैसे हम लोग आपको लैंड एरिया से रिवर की तरफ चढ़ेंगे, पहाड़ की तरफ जाएंगे, देखेंगे उसको पार्टिकल्स होता है जो बड़ा बड़ा होता है। हम ध्यान से देखेंगे, देखेंगे भी तो इसको समझ में आ जाएगा। In the upper.